KashiVishwanath कैंपस और इसी से लगा Gyanvapi Masjid परिसर, इन दोनों की स्थिति क्या है? नंदी कहां पर है, नंदी के सामने क्या कुछ है, सर्वे कहां पर हुआ और सर्वे में जो सबूत हैं वो कहां कहां से जुटाए गए हैं, ये सारी बातें मेरी सहयोगी श्वेता सिंह ग्राफिक्स के जरिए आपको विस्तार समझा रही हैं। इसलिए इस रिपोर्ट को आप जरा गौर से देखिए ताकि पूरे विवाद को आप आसान शब्दों में समझ सकें।
हम आपको काशी विश्वनाथ परिसर से समझाते हैं कि अभी क्या मिल रहा है, कहां मिल रहा है और साक्ष्य क्या है। कॉरिडोर बनने के बाद काशी विश्वनाथ परिसर कुछ ऐसा दिखता है, जहां पर एक ओर बाबा विश्वनाथ विराजे हैं और दूसरी ओर देखिए बाबा विश्वनाथ किस ओर विराजे हैं और नंदी जी किस ओर देख रहे हैं। तो नंदी जी यहां पर हैं और नंदी जी देख रहे हैं ज्ञानवापी परिसर की ओर, और उनके ठीक बगल में आपको ये ज्ञानवापी कूप दिख जाएगा, जिसको लेकर सदियों पुरानी मान्यता है यहां पर। तो काशी विश्वनाथ कॉरिडोर जब से बन गया तब से कुछ इस तरह का स्वरूप दिखता है। और देखिए परिसर के उस पार आपको Gyanvapi Masjid भी दिख जाएगा। एक दीवार है जिसमें नीचे थोड़ा सा कंक्रीट और उसके ऊपर जो रेलिंग सी लगी हुई है जिससे दोनों का विभाजन होता है। पहले गली से भी आपको बाबा विश्वनाथ के दर्शन नहीं होते थे, अब आप जहां से देखिए आपको gyanvapi masjid तक सब कुछ नजर आ जाएगा वहां पर। और ये सारी चीजें जो साफ-साफ नजर आ रही हैं ना, उसी के कारण अब बहुत सारी ऐसी चीजें सामने आ रही हैं जो अब कोर्ट में साक्ष्य के तौर पर भी पेश की जा रही है। तो हम नंदी जी के बिल्कुल पास पहुंचकर आपको हम पूरी चीज समझाते हैं कि दरअसल क्यों नंदी जी कहां मुख करके बैठे हैं, वो हम इतनी प्रमुखता से आपको दिखा रहे हैं और समझा रहे हैं। यहां देखिए नंदी जी कहां देख रहे हैं, उस ओर देख रहे हैं ग्रिल के। अब नंदी जी हमेशा शिव जी की ओर मुख करके बैठते हैं। यहां तक कि जब आप दर्शन के लिए भी जाते हैं ना, तो आप नंदी जी के साथ उस ओर देखेंगे तो आपको शिव जी के दर्शन हो जाएंगे। आप नंदी जी के कान में अपनी प्रार्थना बोलते हैं, वो शिव जी तक पहुंचाते हैं। ये मान्यताएं होती हैं। लेकिन यहां पर नंदी जी शिवलिंग की ओर नहीं देख रहे थे। काशी विश्वनाथ परिसर में जो शिवलिंग है वो कहीं और स्थापित रही, लेकिन नंदी जी देखते रहे gyanvapi masjid परिसर की ओर। और इसीलिए अब इस बात को इतनी प्रमुखता से कहा जा रहा है कि क्या नंदी जी जो महादेव की ओर देख रहे थे, जो बाबा की ओर ग्रिल के उस पार देख रहे थे, वो उस वजू खाने में मिला है अब। और इसको समझने के लिए हमें मंदिर और मस्जिद के बीच का जो हिस्सा है वहां पर आपको लिए चलना होगा।
तो अब देखिए, मैं अब उस जगह पर आ गई हूं जो मंदिर और मस्जिद के बीच का हिस्सा है। अब आपको मैंने दिखाया था परिसर के भीतर से कि क्या नजर आ रहा था आपको, किस तरीके से नंदी जी दूसरी ओर मुख करके अपना बैठे थे। अब यहां से इस ग्रिल के जरिए देखिए तो जो कि नजर आता है अभी भी मस्जिद परिसर की ओर से, तो वहां से आपको दिखेगा कि नंदी जी तो gyanvapi masjid की तरफ मुख करके बैठे हैं और उसके साथ ही आपको वो कूप भी दिख जाएगा। अब कूप से हम आपको बताएंगे कि कैसे जो वजू के लिए जो इस्तेमाल होने वाला कुंड है वो किस तरह का है। लेकिन gyanvapi masjid के हिसाब से ये समझिए कि ऊपर का हिस्सा तो आपको गुंबद का दिखता है, लेकिन नीचे की जो ये दीवारें हैं ये प्राचीन निर्माण भी है और इसमें भी इसके जो दूसरे हिस्से में दूसरे दूसरी दिशा से जब आप gyanvapi masjid को देखते हैं तो इन दीवारों के लिए भी बताया जा रहा है कि उसमें प्राचीन जो कलाकृतियां हैं, जो घंटी है, वैसी चीजें इसमें ब्रह्म कमल, वो सारी चीजें बनी हुई हैं। तो ऊपर का हिस्सा आप देखते हैं सफेद रंग का, लेकिन नीचे का हिस्सा वो जो प्राचीन दीवार का हिस्सा आपको नजर आता है और उसी में आपको सामने ज्ञानवापी कूप भी दिख जाता है और नंदी जी भी जो कि gyanvapi masjid की ओर मुख करके बैठे हैं। अब जो तीसरा प्रमुख नक्शा है वो हम आपको समझाते हैं इस ग्राफिक्स के जरिए, जो हमने पूरा पूरे उस उस निर्माण को उकेरा है अपने स्टूडियो में। बहुत अहम है ये समझना कि वजू खाना कहां पर है और उसके साथ ही कहां पर यह बताया जा रहा है कि Shivling मिला है। तो कोर्ट ने कह दिया था जहां जहां तक जाना है वहां वहां तक जाए, ताला नहीं खुल रहा है ताला तोड़ कर जाए, ताला तोड़ने की आवश्यकता हुई नहीं। तीन दिन का सर्वे और उसमें जो चीजें आज निकली हैं वो सबसे ज्यादा अहम रही हैं। देखिए मंदिर और मस्जिद के जो बीच का रास्ता है ना, जब सदी भर पहले यहां पर दंगा हुआ था, 1809 में दंगा हुआ था, तब भी बीच वाले हिस्से को लेकर ही हुआ था कि खुले में नमाज को लेकर और हिंदू पक्ष की ओर से भी कुछ दावे किए जा रहे थे, उन सारी चीजों को लेकर उसके बाद बहुत भयानक दंगे भड़के थे। लेकिन अब देखिए Shivling का दावा कहां पर हो रहा है, जहां पर नंदी जी अपना मुख करके बैठे हैं, Shivling का दावा वहां हो रहा है। कह रहे हैं कि वजू खाना जो है, वजू यानी कि नमाज से पहले जब आप अपने हाथ पैर को साफ करते हैं, उस प्रक्रिया को ये कहते हैं, और उसके लिए कहीं पर भी पानी का कोई बॉडी बना होता है, कोई छोटा सा तालाब रहता है, कुआं रहता है, तो वैसा ही वजू खाना यहां पर है, इसी के बीच के हिस्से में जहां पर आप देख रहे हैं। और वहीं पर बताया जा रहा है कि एक Shivling मिला है वहां पर। उसके बाद अदालत की तरफ से भी तमाम आदेश दे दिए गए हैं, बहुत सारी पाबंदियां भी लगा दी गई हैं और अभी बहुत बवाल इसको लेकर मचा हुआ है। देखना है सुप्रीम कोर्ट में इसको लेकर क्या होता है। लेकिन gyanvapi masjid का ये हिस्सा और मंदिर का वो हिस्सा, बीच का हिस्सा जहां पर अभी से नहीं सदियों सदियों से विवाद रहा है, और वहीं पर वजू खाने में Shivling के मिलने का दावा किया जा रहा है।